दोस्तों, हमारे YouTube channel Raj vanaspati में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे भटकटैया के बारे में। भटकटैया को कटैया, बेगुना, भटकटैया के नाम से ही जाना जाता है। यह एक कटेरी का ही एक प्रकार है। यह ज़मीन से 60 से 90 सेंटीमीटर ऊंचा होता है। दोस्तों, जो आप देख रहे हैं ये कांटेदार पौधा है और इसके पत्तों के चारों ओर कांटे ही कांटे होते हैं। दोस्तों, ये कांटे बहुत ही खतरनाक होते हैं। दोस्तों, इसमें पीले और चित्तीदार फल भी लगते हैं और ये कटेरी के पेड़ के समान ही होते हैं। दोस्तों, भटकटैया के आपको गुण बताएंगे क्या हैं। दोस्तों, भटकटैया तीखी और पाचन शक्तिवर्धक और सूजन नाशक होती है और यह उदर रोगों के लिए बहुत ही लाभकारी होती है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे भटकटैया के पांच महत्वपूर्ण फायदे के बारे में और इसका क्या उपयोग है और कैसे इसका इस्तेमाल किया जाना चाहिए। दोस्तों, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों, जिससे आपको पूरी जानकारी मिल सके। दोस्तों, अगर किसी को पथरी की समस्या है, इसके लिए भटकटैया बहुत ही फायदेमंद होती है। आपको भटकटैया के 14 से 28 मिलीग्राम पंचांग को ले आएँ और इसका कूट पीस कर रस निकाल लें। रस निकालने के बाद दोस्तों, इस रस में शहद बराबर मात्रा में मिलाकर इसका सुबह शाम सेवन करने से पथरी ठीक हो जाती है। दोस्तों, अगर किसी को जीभ में सूजन हो गई है, दोस्तों जीभ की सूजन और जलन में भटकटैया की जड़ का काढ़ा 20 से 40 एम एल बनाकर रोजाना सुबह शाम सेवन करने से बहुत ही लाभ होता है। दोस्तों, मुंह में छाले हो गए हैं, इसके लिए भटकटैया बहुत ही फायदेमंद होती है। मुंह में छाले व पीड़ा होने पर कटहरी और भटकटैया के पंचांग का काढ़ा बनाकर कुल्ला करने से मुंह के सभी रोग ठीक हो जाते हैं। दोस्तों, अगर सिर दर्द की समस्या है, सिर दर्द ठीक नहीं हो रहा है, इसके लिए भटकटैया के फलों को ले आएं और इसका रस निकालकर दोस्तों और माथे पर लेप करने से सिर दर्द खत्म हो जाता है। दोस्तों, गले की सूजन है, इसके लिए भटकटैया बहुत ही फायदेमंद होती है। इसके लिए आपको भटकटैया की जड़ ले आएं और इसमें तीन से पाँच एम एल की मात्रा में रस निकाल लें और दोस्तों और पत्तों को भी साफ धुलकर इसका रस निकाल लें, बराबर मात्रा को मिलाकर और सुबह शाम सेवन करने से गले की सूजन ठीक हो जाती है। दोस्तों, इस दवा का उपयोग और इसका उपाय और नुस्खों को वैद्य की सलाह अनुसार उपयोग करें। वीडियो में जानकारी पसंद आने पर लाइक और सब्सक्राइब करें।